नवीनी करन उर्जा आज के समय की बहुत एहम है और हमारी बढ़ती हुई उर्जा के उपयोग को देखती हुई नवीनी करन उर्जा का स्मार्ट सिरी में बहुत जादा महतव है इसी के तहद स्मार्ट सिरी धरमशाला में सौर उर्जा पर कार्या हो गया है कारे शुरू हो गया है ये शव्द आयुक्त नगर निगम एवं प्रबंदक निर्देशक स्मार्सिटी धरमशाला संदीब कदम ने कहे उन्होंने कहा कि सौर उर्जा में 342 किलो बाट विजली तियार होगी धरमशाला में सौरेदेव की रोशनी से रात को भी उजला होगा धरमशाला नगर निगम शेहर में सोलर उर्जा से विजली तियार करने के लिए सोलर पैनल लगाएगा इस परियोसना के लिए 2,43 लाक की राश्ची खर्च होगी नगर पहिशद ने स्मार्ट सिटी परियोसना के तहद उपरोक्त परियोसनाओं को मूरत रूप देने के लिए सभी औप्चारिकताओं को लगपपूरा कर लिया है उपरोक्त परियोसनाओं के तहद शेहर भर में नगर निगम सरकारी इमारतों पर बतालिस सोलर पैनल लगाएगा इसके लिए मौजुदा समय में 14 इमारतों का चेन किया गया है इस परियोसना के धरातल पर आने के बाद ही समार्ट सिटी धरमशाला के नाम एक और तमका ऐसा जूट जाएगा जो अपने आप में ही शेहर को अन्य शेहरों की तुलना में अलग विशिष्टा दिलाएगा बरतमान में धरमशाला में बिजली कटकी समस्य भी बरकरार है जिससे जल शेहर के वाशिंदों को निजात मिलेगी वहीं इस परियोसना के अलाबा भी अन्य कई परियोसना हैं शेहर में स्मार्ट सिटी परियोसना के तहर धरातल पर चल आएंगी जिन पर नगर निगम और स्मार्ट सिटी परियोसना के अधिकारी कारे रथ हैं सोलर उर्जा से बिजली तियार करने के लिए स्मार्ट सिटी परियोसना के तहर दो करोड़ तैन्तालिस लाग की योसना तियार की है इसके तहे शेहर में 42 सोलर पैनल लगाए जाएंगे ये सबी सोलर पैनल सरकारी इमारतों पर लगेंगे इसके लिए इमारतों का चेन शुरू कर दिया गया है और करीब 14 इमारतों को चेनित भी कर लिया गया है जल्द ही अन्य स्थानों का भी चेन कर लिया जाएगा परियोजना को धरातल पर लाने के लिए सभी अपचारिकताओं को पूरा कर लिया गया है सूरेदेव की कीर्णों की रोशनी से सोलर पैनल से बनने वाली विजली को विदुत विभाग को दिया जाएगा और धरमचला नगर निगम की और से विजली विभाग को दी गई यूनिट को काट कर विजली बोड एमसी को विजली का विल भेजेगा क्योंकि कोई भी रिन्यूवल इनर्जी जो है वो आज के समय बहुत एहम है हमारी बढ़ती हुई उर्जा का जो विजली उसको देखते हुए रिन्यूवल इनर्जी पे स्मार्ट सिटी का काफी सारा इंफसिस है उसी के तरह हमने सोर उर्जा के कारें शुरू किया है और उसका टेंडर हम अभी फ्लोट करने जा रहे है इसमें करीब 342 किलो वाट का रूप का सोलर व्यवस्ता उर्जा की व्यवस्ता करने के लिए हम प्रयास कता है हमारे जो गवर्मेंट की जो चौदा बिल्डिंग्स हैं उनका सीलेक्शन उचैन इसमें किया गया है और उनके च्छतों पर सोलर पैनल्स लगेंगे जिससे की 342 किलो वाट की उर्जा निर्मित की जाएगी इस पर करीब 2 करोड 43 लाग के आसपास की लागत आए थैंक्यू गर्यवस्ता